Perfect. I'm back. आज हमारे पास भर भर के gaming accessories है, वो भी wings की तरफ से। और ये सारे प्रोडक्ट्स हैं ये आज की वीडियो में नहीं मिलेंगे। आज की वीडियो में सिर्फ हम हेडफोन्स रिव्यू करने वाले हैं, Vader 100, Vader 200 and Vader 300। ओ ये तो कैमरे से बाहर चला गया, लो जी लो। एंड उसके बाद हमारे ये तीन माउस हैं जो हम कवर करने वाले हैं बाद में वीडियो में। और यहाँ पे दो हमारे कीबोर्ड्स हैं, ग्राइंड 105 एंड ग्राइंड 100। तो आप मुझे बताना पहले कीबोर्ड की वीडियो लाई जाए या माउस की। wings भाई साहब रुक नहीं रहा है, हम भी नहीं रुकेंगे। तो भाई फिर डब्बे ज्यादा हैं, एक साथ खोल लेते हैं तीनों। तो सबसे पहला बॉक्स हमारे यहाँ पे वेडर 100 का, एक बड़ी सी यूजर मैनुअल निकल जाती है, एक गारंटी कार्ड और फाइनली बढ़िया से बबल रैप में निकल जाता है हमारा हेडफोन। सबसे जरूरी काम तो रह गया। ये हमारा वेडर 200 है, RGB, एक हेडफोन निकल जाता है, वही एक गारंटी कार्ड और साथ में एक यूजर मैनुअल। और ये निकल गया हमारा हेडफोन। भाई लुक्स तो सच में बहुत प्यारे हैं इनके। वेडर 300 सेम वही कंटेंट्स इसके अंदर है। और भाई ये है सबसे प्रीमियम हेडसेट, इसकी तो लुक्स देख के मजा आ गया भाई। तो सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं तीनों की प्राइसिंग से। ये वाला वेडर 100 है, ये 1000 रुपीस का है और ये लॉन्च प्राइस है, बाद में 1100 का हो जाएगा, तो 100-100 रुपए प्राइस बढ़ेंगे। ये वेडर 200 है, ये हमारा 1200 रुपीस का है, बाद में 1300 का हो जाएगा। और ये महंगा पता क्यों है, RGB लगी है ना सर। बाकी थोड़े बहुत और डिफरेंसेस हैं जो आपको आगे बताऊंगा। एंड ये वेडर 300 है, ये हमारा 1700 का है, बाद में 1800 का हो जाएगा। तो ज्यादा डिफरेंस नहीं है, आप लॉन्च प्राइस पर ग्रैब कर लो या फिर बाद में 100 रुपए बढ़ा के। और हाँ, लेने चाहिए या नहीं वो तो आपको वीडियो के एंड तक पता चली जाएगा। काफी बजट के हेडफोन्स निकाले हैं। wings कह रहा है दुकान बंद करा दूंगा सबकी, देखते हैं बंद होती है नहीं होती। यहाँ वेडर 100 से शुरुआत कर लेते हैं बिल्ड क्वालिटी की। यहाँ पे हमारे को ये प्लास्टिक बिल्ड में मिलता है, यहाँ पे wings का लोगो बना हुआ है रेड कलर में और रेड ब्लैक लुक में है, तो काफी प्यारा हेडफोन है ये। एंड यहाँ पे हमारे को कुछ इस टाइप का माइक्रोफोन मिल जाएगा और फुली फ्लेक्सिबल माइक्रोफोन है। एंड इसके अंदर कोई RGB नहीं है। Then यहाँ पे माइक ऑन ऑफ का बटन मिल जाता है और यहाँ पे हमारे को वॉल्यूम रॉकर का व्हील मिल जाएगा। और जो इसके कुशन्स हैं इसके प्राइस के हिसाब से मतलब मैं कहूंगा बढ़िया है। मेरे को उम्मीद नहीं थी कि इतना सॉफ्ट मिलेंगे। और यस, बात आती है कंफर्ट की। वैसे मैं टेस्ट कर चुका हूं बट स्टिल एक बार कैमरे पे ना, पता है ना दिल से, तो कंफर्ट के बारे में अगर आपको बताऊं, थोड़ा सा ये आपको टाइट लगेगा। अगर आपका सर मेरे तरह चौड़ा है, मेरा चौड़ा सर है थोड़ा, तो ये थोड़ा सा आपको टाइट लगने वाला है, ज्यादा टाइट नहीं है, मैं पहले क्लियर कर दूं। बट स्टिल मैं एक चीज कहूंगा कि 999 में तो ठीक है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। एंड यहाँ पे जो बिल्ड क्वालिटी है वेडर 100 की काफी बढ़िया है, फ्लेक्सिबल वाला प्लास्टिक आपको मिल जाता है, तो टूटने वूटने की कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे हमारी लड़ाई करने वाली केबल आ जाती है ब्रेडेड वाली, और आगे से 3.5 mm जैक इनपुट के साथ मिलता है। इवन जो हमारे बाकी दो हेडफोन्स है वो भी 3.5 mm जैक के साथ आते हैं, तो आपको पीसी पे चलाना हो, PS5, Xbox या इवन स्मार्टफोन, तो सारे डिवाइसेस में मस्त कंपैटिबल है। और इसके अंदर आपको एडजस्टमेंट मिल जाती है, कुछ इतनी एडजस्टमेंट है, तो हेड पे लगाने के लिए कोई आपको दिक्कत ऐसी होने नहीं वाली। और जो हमारे वेडर 100 है, इनका जो वेट है 250 ग्राम्स अप्रॉक्स है। स्टार्टिंग विद वेडर 200, ये भी हमारे को प्लास्टिक बिल्ड में मिलता है, बट प्लास्टिक की क्वालिटी अच्छी है यहाँ पे भी, और फुली फ्लेक्सिबल वाला हेडफोन है। एंड ये जो वेडर 200 है इसका वेट 240 ग्राम्स है, पता नहीं कैमरा में साफ दिखाई नहीं दे रहा, 242 दिखाई दे रहा होगा आपको यहाँ पे। तो जो हमारे हेडफोन्स है काफी लाइट वेट साइड है। यूजुअली gaming headphones 280, 290, 300 grams पहुंच जाते हैं, ये 250 के आसपास है, जो लाइट वेट माने जाते हैं। और ये वेडर 200 में भी आपको सेम टाइप का माइक्रोफोन मिल जाता है जो आप ऐसे करके अटैच कर सकते हो उसके अंदर। और यहाँ पे आगे से फुल्ली फ्लेक्सिबल माइक्रोफोन है एंड इसके कुशंस वेडर 100 से सॉफ्ट हैं। ऑब्वियसली पैसे ज्यादा दे रहे हो तो मजा तो आने वाला है। और यहाँ पे हमारे को वॉल्यूम रॉकर व्हील मिल जाता है, यहाँ पे माइक ऑन ऑफ का बटन मिल जाता है और ये भी हमारे इस तरीके के एडजस्टमेंट के साथ आते हैं। इसके अंदर भी हमारे को ब्रेडेड केबल मिलती है 1.8 मीटर की। वेडर 100 में भी 1.8 मीटर ही है। पैसे ज्यादा दे रहे हो ना इसके, किस चीज के लिए? RGB sir, नशे नहीं करने क्या? <laughs> यहाँ पे हमारे को कुछ इस तरीके के ब्रीदिंग इफेक्ट मिल जाते हैं, आप देख सकते हो अपने सामने कलर अपने आप चेंज हो रहे हैं। और जो इसका माइक्रोफोन है उसके ऊपर भी लाइट है, लाइट बट वो सिंगल है। यहाँ पे ब्लू कलर की लाइट जलती रहेगी और यहाँ की लाइट्स हमारी चेंज होती रहती है। आपने कैमरे पे चेकआउट कर ही लिया है। और हाँ, इसके लाइट के इफेक्ट्स हम चेंज नहीं कर सकते, ऑटोमेटिकली सिंगल ब्रीदिंग इफेक्ट में चलती है। एंड बात आती है कंफर्ट की। यस, कंफर्ट इसका और 100 का बिल्कुल सेम सेम सा है। थोड़ा सा मैं कह सकता हूँ 19-20 का फर्क है, ज्यादा फर्क नहीं है। Then here comes the rock star, ये हमारा वेडर 300 है और आप इसकी लुक देखो यार, मेटल यहाँ पे हमारे को मिल जाता है, इस पे wings लिखा है और बाकी प्लास्टिक में है। और इसकी जो प्लास्टिक की बिल्ड है वो बहुत बढ़िया है। यहाँ पे ब्लू ब्लू कलर के पैटर्न बने हुए हैं और ऊपर का जो हेडबैंड है इसके ऊपर भी यहाँ पे मेटल है। और इसका ये हेडबैंड वैसे वाला एडजस्टेबल नहीं है जैसे पहले था, इसका हेडबैंड इस टाइप का एडजस्टेबल है। तो अगर इसको हेड पे ऐसे लगाओगे यहाँ से ऐसे एडजस्ट हो जाता है। एंड भाई कंफर्ट, इसका कंफर्ट है लिटरली ये लगता है कि हाँ मतलब एक प्रीमियम सा हेडफोन आपने रखा है। मैंने इन तीनों को पहन के gaming वगैरह करके देखी, मेरे को ये सबसे ज्यादा कंफर्टेबल लगा। एंड बात आती है इसके वेट की, इसका वेट 312 ग्राम्स है। यहाँ पे थोड़ा सा ब्लर दिखाई दे रहा होगा बट मैं बताता हूँ 300 ग्राम से ऊपर है। बट स्टिल इसका जो वेट है ना, वेट फील ही नहीं होता इसका कंफर्ट की वजह से, क्योंकि इसके जो कुशन है वो काफी सॉफ्ट है पहले दो मॉडल्स के कंपेरिजन में। और यहाँ पे भी हमारे को म्यूट अनम्यूट का बटन मिल जाता है, यहाँ पे हमारे को वॉल्यूम बटन मिल जाता है और इसके अंदर भी हमारे को ब्रेडेड केबल मिल जाती है बट 2.1 मीटर्स की है। और आगे से ये भी 3.5 mm जैक वाला है। और जो USB दी है ना इनके साथ, ये सिर्फ लाइट जलाने के लिए है, बाकी यूज आप 3.5 mm जैक से ही करोगे। एंड यहाँ पे आप इसके RGB देख सकते हो, क्या कूल इफेक्ट है। कलर्स एकदम 3D में दिखाई देते हैं इसके अंदर से। जो ये हनीकॉम्ब टाइप का डिजाइन बना है ना, उसके अंदर से आप कलर देख सकते हो। और जो इसका माइक्रोफोन है उसके ऊपर ब्लू कलर की लाइट जलती है, ये चेंज नहीं होती। बाकी ये जो हमारा हेडफोन है इसका तो भाई जवाब ही नहीं है। तो भाई ये तो होगी इन हेडफोन्स की भारी पूरी बातचीत। तो सबसे पहले ना gaming एक्सपीरियंस की बात कर लेते हैं, म्यूजिक की और माइक वगैरह की बात में करते हैं। gaming एक्सपीरियंस मैं कहूंगा तीनों का ही बहुत बढ़िया लगा। वेडर 100 और 200 का कंफर्ट मैं कहूंगा लॉन्ग आर्म में थोड़ा सा आपको लग सकता है कि टाइट है, वो भी देखो पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। मेरा थोड़ा सा सर चौड़ा है इस वजह से, और टाइट तो है वो मान लिया, बट साथ ही साथ हल्के भी तो है ना, तो वो लॉन्ग आर्म में थोड़ा बहुत कंपेंसेट कर देते हैं। बाकी वेडर 300 कंफर्ट मेरे को सबसे ज्यादा बढ़िया लगा। स्टीरियो सेपरेशन तीनों का बहुत सही है, gaming के मामले में 1% भी दिक्कत नहीं आएगी। ट्रेबल बिल्कुल gaming के हिसाब से ट्यून कर रखी है, बेस भी उस हिसाब से ट्यून्ड है। तीनों हेडफोन्स आप gaming के लिए डेफिनेटली ले सकते हो। ऑब्वियसली प्राइस के हिसाब से जो आपका एक्सपीरियंस है थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा तीनों में, बट तीनों के तीनों में gaming के मामले में कोई शिकायत नहीं है। और बात आती है माइक टेस्ट की, एक एक करके माइक टेस्ट सुनो।
और ये वेडर 100 का माइक टेस्ट है, कैसी लगी माइक की क्वालिटी बताओ कमेंट सेक्शन में। और 1000 रुपए का हेडफोन है, कुछ उस हिसाब से जज करना। और ये वेडर 200 का माइक्रोफोन है, माइक की क्वालिटी मैं सुन चुका हूँ, काफी सही है। इसके अंदर ना आपको थोड़ी सी डेप्थ भी मिल जाती है, सुन के पता चल रहा होगा, नहीं पता चल रहा हेडफोन लगा के सुनो और कमेंट भी कर देना इसी बात पे। और ये वाला हमारा वेडर 300 का माइक्रोफोन है और इसके अंदर नॉइस कैंसिलेशन भी है माइक्रोफोन में। कुछ आपको अगर अंदाजा करवाऊं तो यहाँ पे फैन चल रहा है, एसी चल रहा है रूम में, मैं जरा थोड़ी देर चुप हो जाता हूँ, उससे अंदाजा हो जाएगा।
तो कुछ ऐसा माइक्रोफोन है, ऐसी माइक की क्वालिटी है और डी नॉइजिंग माइक्रोफोन आपको इसके अंदर मिलता है।
अब लास्टली बात आती है म्यूजिक को लेके। मैं वैसे सुन चुका हूँ बट स्टिल एक एक करके म्यूजिक सुनता हूँ और आपको हैंड टू हैंड बताता हूँ कि हाँ किसका कैसा बेस है, ट्रेबल है, क्या है क्या नहीं है, ठीक है। ये जो हमारा वेडर 100 है ना, मुझे सच में उम्मीद नहीं थी कि 1000 रुपए के हेडफोन से कुछ ऐसी आवाज़ निकाल के देगा। इसके अंदर 40 mm के ड्राइवर्स हैं और जो इसकी साउंड क्वालिटी है वो मैं बताऊं तो ट्रेबल जो है वो भी काफ़ी बैलेंस्ड है, बेस भी काफ़ी स्मूथ टाइप का मिल जाता है और लाउडनेस भी अच्छी है। तो ओवरऑल 1000 के हिसाब से इसकी आवाज़ मतलब वैल्यू फॉर मनी कह सकता हूँ मैं। वेडर 200 और 100 की सेम सी आवाज़ है, मतलब मेरे को ज़्यादा डिफरेंस नहीं लगा, बहुत माइनर सा है वैसे, मतलब ना ही मान लो तुम तो, क्योंकि इन दोनों के अंदर 40-40 mm के ड्राइवर हैं और लगता है स्पीकर भी इन्होंने सेम सा यूज़ किया है। कंफर्ट के हिसाब से हो सकता है आवाज़ ऊपर नीचे हो। एंड ये भी बढ़िया है, बस ये महंगा इसलिए है RGB। अगर आपको RGB के लिए पैसे एक्स्ट्रा भरने हैं तो आप इसके लिए जा सकते हो, वरना इसके लिए भी जा सकते हो, ये भी ठीक है। नशे नहीं करने RGB के घर तो। <laughs> ये वाला जो हेडफोन है ना ये बढ़िया है, इसके अंदर आपको बेस थोड़ा सा ज्यादा पंची मिल जाता है, एकदम बिल्कुल तगड़ा बेस नहीं है, थोड़ा सा ज्यादा डीप बेस आपको इसके अंदर मिलता है। ट्रेबल इसकी क्रिस्प है, बहुत क्लियर ट्रेबल है। gaming के मामले में भी सबसे बेटर एक्सपीरियंस इसका ही है एंड म्यूजिक लिसनिंग में भी आपको ये सबसे बेटर लगने वाला है। और बाकी माइक की क्वालिटी आपने सुनी ली तो उससे तो आपको पता लग ही गया होगा कि इसकी माइक की क्वालिटी कैसी है। बाकी लाउडनेस में भी कोई दिक्कत नहीं है। तो भाई ये तो हो गया तीनों हेडफोन का पूरा रिव्यू। अब कंक्लूड कर देता हूँ, 1000, 1200 एंड 1700 और 100-100 रुपए बढ़ जाएंगे बाकी लॉन्च प्राइस के बाद। मेरे हिसाब से सच में कोई दिक्कत नहीं है इस प्राइस रेंज में, जैसी बिल्ड क्वालिटी आपको मिल रही है, जैसी साउंड क्वालिटी आपको मिल रही है और माइक की क्वालिटी आप सुन चुके हो, डेफिनेटली आप इनको कंसिडर कर सकते हो अगर आप gaming हेडफोन्स की तरफ जा रहे हो। लिंक्स मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, चेकआउट करना हो तो वहां से चेकआउट कर सकते हो, लाइक भी मार सकते हो, शेयर भी कर सकते हो, सब्सक्राइब भी कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।